हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का chai aur Code में और स्वागत है आप सभी का एक और ठंडे दिन में। हाँ जी, आज बहुत अति ज़्यादा ठंड है। इनफैक्ट फ़ोन ने वार्निंग साइन भी दे दिए हैं कि आज कोल्ड डे वार्निंग है, फॉग वार्निंग भी है, आज कुछ अति ज़्यादा ठंड है। बट ठीक है, चलता रहता है ठंड वंड तो। तो स्वागत है आप सभी का वापस से हमारी बैक एंड की सीरीज़ को। इस सीरीज़ को हमने कुछ एक वीक का पॉज दिया था ताकि आप लोग कैचअप कर लें आराम से और कुछ थोड़ा अपनी तरफ से काम कर लें, थोड़े बग्स फिक्स कर लें और ये सब। और आज से हम वापस से अपनी बैक एंड की सीरीज़ को वापस से कंटिन्यू करेंगे। बाकी जो चल रहा है वो चलता रहेगा, बट क्या है कि थोड़ा सा चेंज फ्लेवर का होना चाहिए कि मैं भी एक ही एक चीज़ करते हुए बोर हो जाता हूँ कि बैक एंड ही बैक एंड में फिर बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हो जाते हैं, वो फन खत्म हो जाता है। तो थोड़ा सा कभी डीएसए के बारे में चर्चा कर लेंगे, थोड़ा सा कभी किसी और चीज़ के बारे में चर्चा कर लेंगे। बट ये सीरीज़ बैक एंड की ऑब्वियस सी बात है, हमने मेजर पोर्शन जो समझने वाला था वो तो ख़त्म कर दिया है। अब इसके बाद का जो सेक्शन है वहाँ पे बड़े इंटरेस्टिंग चीज़ें हम करेंगे, मोस्टली रिवीजन ही होगा, बट हम फ्लो को देखेंगे किस तरह से किसी एप्लीकेशन का फ्लो बनाया जाता है, किस तरह से हमारे फीचर्स है, सोचा कैसे जाता है, वो सब हम जानेंगे। तो कंटिन्यू करते हैं। पहले मैं आपको बताता हूँ अब हम कहाँ पे किस डायरेक्शन पे जा रहे हैं। अब हम जिस डायरेक्शन पे जा रहे हैं वो हमारा असाइनमेंट डायरेक्शन है। तो असाइनमेंट डायरेक्शन में आपको बता देता हूँ किस तरह से हम करेंगे। अभी हमारे पास यूज़र मॉडल ऑलमोस्ट फिनिश हो गया है। कुछ छोटे मोटे बग्स थे जो मैंने फिक्स करे, अभी आपको भी बताऊंगा किस तरह से फिक्स करे मैंने और कैसे उनकी मोस्ट टेस्टिंग करी। सारी टेस्टिंग तो पॉसिबल है नहीं देखिए, क्योंकि एप्लीकेशन बन रही है, अभी बनी नहीं है। अगर बन चुकी होती तो सारी टेस्टिंग कर लेते, बट बनने के दौरान जितनी टेस्टिंग हो सकती है पोस्टमैन से वो हम करेंगे। और इसके बाद फिर हम बचे हुए मॉडल्स भी बना लेते हैं और ताकि उनके बेसिस पे मैं आपको असाइनमेंट भी दे पाऊँ और फिर धीरे धीरे हम असाइनमेंट सॉल्व भी करते रहेंगे। ठीक है, तो चलिए। अच्छा, इंपॉर्टेंट बात, आ, ये तो सबसे पहले रह गई कि बैकएंड की सीरीज़ वापस से स्टार्ट कर रहे हैं तो फिर सपोर्ट तो लगेगा। आ, कम से कम 500 कमेंट्स चाहिए ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर, तो, तो हम आगे इस पर प्रोसीड करेंगे, वरना सोचेंगे कि हाँ ठीक है आपको इतना ही पढ़ना था और नहीं पढ़ना, जबकि बता रहा हूँ अभी बहुत कुछ बाकी है पढ़ने के लिए। तो कमेंट्स का टारगेट आपको पता ही है, लाइक्स का टारगेट बहुत छोटा सा है, 500 कमेंट्स, 500 लाइक्स का टारगेट है, 500 ही कमेंट्स का टारगेट है। फटाफट से पूरा करवा दो। चलिए आपके साथ स्क्रीन शेयर करते हैं और फिर आपको बताते हैं क्या-क्या हमारी कहानी हुई अभी तक। तो ये एप्लीकेशन है, बेसिकली मैं थोड़ा टेस्ट वेस्ट कर रहा था इसको कि यार कितनी एप्लीकेशंस कहाँ कहाँ पे वर्क कर रही है। तो ऑब्वियस सी बात है जितने कंट्रोलर्स लिखे हैं वो सारे कंट्रोलर्स ही टेस्ट करने थे। लॉगिन तक तो हमारा टेस्टिंग हो चुका था, तो ये वाला काम तो हमने कर लिया था जब हम लॉगिन कर रहे थे यूज़र को, तो ये वाला लॉगिन टेस्ट तो हमारा हो चुका था पोस्टमैन के अंदर। अब बचे थे log out test, refresh access token, current change current password, get current user, update account details, avatar update, ये सब वगैरह चेक करने थे। तो मैंने अवतार यूज़र ये सब तो चेक नहीं करे हैं, होपफुली ये भी हो जाएंगे। और उसके बाद गेट हिस्ट्री वगैरह ये सब मैंने टेस्ट करे। अब किस तरह से टेस्ट करें, टेस्ट करने के लिए सबसे पहले तो हम जाएंगे पोस्टमैन के ऊपर। पोस्टमैन लेके आते हैं आपके लिए।
ओके, ये रहा हमारा पोस्टमैन। तो हमने सारी चीज़ें पोस्टमैन पे टेस्ट करी। अब पोस्टमैन में टेस्ट करना कोई इतना ज़्यादा डिफिकल्ट है नहीं। ऑलरेडी एक वीडियो पहले मैं बना चुका हूँ जहाँ पे मैंने आपको पोस्टमैन के बेसिक्स कैसे एनवायरनमेंट वेरिएबल सेट करते हैं और फिर उन एनवायरनमेंट वेरिएबल्स को कैसे यूज़ करना है, कैसे कलेक्शंस बनाना है, ये सब हम ऑलरेडी प्री डिस्कस कर चुके हैं, तो इतनी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ये हमारे एनवायरनमेंट रहे और हम यूट्यूब चाय पे थे। हमने सर्वर का एक वेरिएबल बनाया था बस, जिसके अंदर ये जितना भी वैल्यू वेरिएबल वैल्यू था local host eight thousand slash A P I slash V one को हमने एक वेरिएबल में डाल दिया था। उसके बाद <clears throat> इस वेरिएबल का एक्सेस हमने इस कलेक्शन में ले लिया था यूट्यूब चाय। फर्दर इसके अंदर हमने एक फोल्डर बना दिया था जिसके अंदर हमने देखा था किस तरह से रजिस्टर को सेव कर सकते हैं, लॉगिन को सेव। फिर मैंने कुछ नहीं करा, यहाँ पे क्लिक करके और करा सेव एज, और फिर एक और नया पैनल बना लिया मैंने यहाँ पे जिसका नाम दे दिया लॉग आउट। अब जैसे ही लॉग आउट टेस्ट करा तो सबसे पहले टेस्टिंग के लिए यूजुअली मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले जाता हूँ मेरे राउट्स के ऊपर, क्योंकि राउट्स में ज़्यादा ईजी रहता है टेस्टिंग करना। तो एक एक करके सारे राउट्स टेस्ट कर लो। तो ये वाला राउट था जो कि पोस्ट मेथड पे था। ऑब्वियसली बात है वेरीफाई जे डब्ल्यू टी मतलब होना चाहिए आपके पास टोकन, तभी तो लॉग आउट करेंगे आपको। तो ये होने के बाद जैसे ही हम गए अपने पोस्टमैन के अंदर, तो पोस्टमैन के अंदर हमने देखा कि लॉग आउट तो किया जा सकता है आसानी से, एक पोस्ट रिक्वेस्ट सेंड करनी है और यहाँ पे सेंड करो। अब जैसे आपको बताता हूँ लॉगिन, तो बाय द वे मैंने लॉगिन चेंज कर लिया क्योंकि मैं पासवर्ड भी टेस्ट कर रहा था यहाँ पे चेंज करने की। तो मैंने जैसे इसको सेंड करा तो ऑब्वियसली बात है ये लॉगिन हो गया, जितना भी डिटेल मुझे चाहिए था वो सारा डिटेल्स आ रहा था मेरे पास। एक्सेस टोकन भी आ रहा है और रिफ्रेश टोकन भी आ रहा है लॉगिन के बाद। ये सबसे अच्छी चीज़ है क्योंकि कुकीज़ में तो हम ऑब्वियसली बात है यहाँ पे सेट कर ही रहे हैं, बट किसी कारण से आपने ऐसी एप्लीकेशन बनाई है जो कि कुकीज़ हैंडल नहीं करती है, या आप कोई ब्राउज़र ऐसा यूज़ कर रहे हैं जो कुकीज़ हैंडल नहीं करने दे रहा है, या कोई आप मोबाइल एप्लीकेशन बना रहे हैं, तो उस केसेस में हमने आपको कुकीज़ दे दी ताकि आप रिक्वेस्ट के दौरान आप खुद भी उसको सेंड कर पाएँ। हमने डिज़ाइन ही ज़्यादातर चीज़ें ऐसी करी है और स्पेशली अपना मिडलवेयर जो है वो इस तरह से डिज़ाइन करा है कि वहाँ पे सिर्फ हम कुकीज़ में नहीं हेडर्स में भी आपके एक्सेस टोकन को एक्सेस ले रहे हैं। ओके, उसके बाद फिर मैंने लॉग आउट राउट टेस्ट करा, slash user slash log out. याद रखिएगा ये जो पाथ है यहाँ पे ऑलरेडी वी वन वगैरह सब लग गया है, तो यूज़र्स के बाद जो भी है स्लैश जो आपका पाथ है आप वो यहाँ पे दीजिए। और ये मैंने करा सेंड, तो इसने कर दिया मुझे log out, user logged out. अब यहाँ पे थोड़ा सा मेरे को इशू आया क्योंकि इसको जब मैंने चेक करा डेटाबेस वगैरह में तो लॉग आउट के अंदर ज़्यादा कुछ नहीं, छोटा सा एक इशू था कि ये जो कंट्रोलर है यूज़र कंट्रोलर, ये लॉग आउट अच्छे से नहीं कर पा रहा था। तो जब मैंने लॉग आउट के अंदर देखा तो मैंने ये देखा कि यहाँ पे अनडिफाइंड लिखा हुआ था मैंने वन की जगह, तो यहाँ पे मैंने नल करा। ऑब्वियसली बात उससे काम हो रहे थे, लेकिन ये अनडिफाइंड और नल ना पूरा एक सटल रिस्पॉन्स नहीं है इस तरह की एरर्स का। ये मैं आपको भी बताना चाहूँगा यहाँ पे कि कई बार क्या होता है, ये ट्राई कर लो वो ट्राई कर लो, ट्राई नहीं होता है। आप एक्चुअली में जानिए कि उसका रीज़न क्या है, ये ऐसा हो क्यों रहा है। कुछ लोगों को मैंने देखा था उन्होंने कमेंट सेक्शन में भी कहा कि सर अनडिफाइंड से नहीं हो रहा था, हमने नल लगा दिया वो हो गया।
ठीक है, नल लगाने से हो गया, लेकिन क्यों हो गया, क्या रीज़न था उसके पहले, क्या ये अप्रोच अच्छी है, क्या इससे बेटर अप्रोच हो सकती है। बस यही जो चीज़ है ना, यही आपको एक ऑर्डिनरी प्रोग्रामर से एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रोग्रामर बनाती है। तो मैंने वो अप्रोच ढूँढने की कोशिश करी कि किस तरह से करते हैं। तो मुझे सेट की जगह एक अनसेट ऑपरेटर मिला मोंगूज के अंदर, मोंगो डीबी बेसिकली उसके अंदर, और वहाँ पे मुझे मिला कि जो भी फील्ड आपको इस तरह से अनसेट करना है उस फील्ड के अंदर एक फ्लैग पास कर दो वन। तो रिफ्रेश टोकन वाला फील्ड था जो मैं अनसेट करना चाहता था, जैसे ही मैंने उसको वन वैल्यू पास करी तो वो उस फील्ड को अनसेट कर देता है। तो मुझे ये अप्रोच ज़्यादा बेहतर लगी बजाय अनडिफाइंड नल उसके चक्कर में पड़ने से। तो आपके ऊपर है आप कौन सा अप्रोच यूज़ करना चाहते हो, बट जो भी अप्रोच आप यूज़ करो उसके पीछे रीज़न होना चाहिए कि अनडिफाइंड अगर काम नहीं कर रहा तो क्यों नहीं कर रहा है, नल अगर काम कर रहा है तो क्यों काम कर रहा है, ऐसा क्या है जो आपको पार्स करने से वैल्यू रोक रहा है। तो मुझे ये बेटर अप्रोच लगी थोड़ा रिसर्च करने के बाद, तो इसी तरह के आपको भी लगेगी चीज़। तो देखिए हो ही जाएगी, अब आप इतना बैकएंड से सीख चुके हैं तो ऐसा कुछ है नहीं कि ये हो ही नहीं सकता है, वो नहीं हो सकता है, तो ये सारा काम हमारा हो रहा है। तो ये हो गया हमारा बेसिक। इस तरह से और भी अगर आपके कुछ इस तरह के हैं, रिफ्रेश टोकन, कुकीज़ क्लियर नहीं हो रही, कुछ नहीं हो रहा, तो आप इसको यहाँ पे टेस्ट करके देखिएगा। आ, मेरे केस में तो ऑलमोस्ट सारा हो रहा है अभी, आ, सारा काम अपने आराम से चल रहा है। इसी तरह से मैंने बाकी और भी यहाँ पे टेस्ट करके देखा है, रिफ्रेश टोकन के भी मैंने, और मैंने सब कुछ सेव करके रख रखा है। आ, अभी की फेज़ में अभी जो सिचुएशन है वो ऐसा है कि हमारा log out, refresh token, current user, get password, get channel profile, history, ये सब इजीली काम कर रहे हैं। हम आराम से हिस्ट्री वगैरह जो भी है हमें ले सकते हैं। हिस्ट्री के अंदर हमारे पास में एरर है, unauthorised request, okay log in करना पड़ेगा पहले। ओके, तो लॉग इन करते हैं एक बार, इसको सेंड करते हैं क्योंकि लॉग आउट कर दिया था इसलिए। <laughs> तो उसके बाद अगर हम हिस्ट्री देते हैं तो ऑब्वियसली बात है सेंड करेंगे, हमें डेटा एम्प्टी रिसीव हो रहा है। हम उसकी टेस्टिंग अभी नहीं कर सकते कि हिस्ट्री में कोई डेटा है तो वो कैसे आ रहा है, क्योंकि अभी डेटा है ही नहीं उसके अंदर, और हमारे पास ऐसा कोई राउट भी नहीं डिफाइंड है जहाँ से हमारे पास वैल्यू आ जाए। गेट चैनल प्रोफाइल है तो ऑब्वियसली बात है वहाँ पे आपको चैनल का यूज़र नेम लिखना पड़ेगा, स्लैश सी स्लैश वन। क्यों लिखना पड़ेगा? क्योंकि इसी तरह से आपने राउट डिफाइन किया है। तो ये सब तो बड़ी बेसिक बेसिक बातें हैं। स्लैश सी के बाद आपको यूज़र नेम डिफाइन करना पड़ेगा, तो कोलन नहीं लिखना पड़ता है, बड़ी बेसिक सी बात है ये तो। आप इसको सेंड करोगे तो आपको ये पूरा डिटेल मिल गया है, cover image, subscriber count, channel subscribed to count, is subscribed और मैसेज वगैरह सब आपके पास आ रहा है। तो यहाँ पे कर दीजिए चीज़ों को सेव कि ठीक है इतना काम अपने पास हो गया है। जो छोटे मोटे एरर थे, बग फिक्सेस थे, जैसे मैंने आ, कई जगह यहाँ पे कवर इमेज के पीछे स्लैश लगा दिया, तो छोटे मोटे बग फिक्सेस थे, आ, वो मैंने कर दिए सारे के सारे। अब हम इसको आ, कर सकते हैं चेंजेस को पुश और कमेंट भी लिखवा लेते हैं, एक को पायलट से लिखवा लेते हैं, fix log out functionality and remove console log statement. हाँ, मैंने कॉन्सोल स्टेटमेंट भी काफ़ी हटा दिए हैं जहाँ जहाँ उनकी प्रॉब्लम थी। तो इसको कर देते हैं अब हम पुश।
ओके, काफ़ी अपडेटेड हो गए मैसेज वी एस कोड के इस नए वर्जन के अंदर। चलिए ठीक है, इतना काम तो अब हमारे पास हो गया है कि ठीक है, अब हमारे पास अभी स्टेबल पोजीशन पे हैं हम कि हमने यूज़र्स का राउट जो है वो कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या करेंगे, नेक्स्ट चलते हैं यहाँ पे। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, अच्छा कुछ गिटहब जी पूछ रहे हैं कि फ्यूचर सक्सेसर, अरे आपने तो हमारे मरने तक की बात पूछ डाली। ठीक है, <laughs> ये भी ठीक है, गिटहब इतना तो हमने सोचा ही नहीं है, अभी आप कहाँ निकल गए। कमिट देख लेते हैं एक बार कि हमारा कमिट प्रॉपरली हुआ है। हाँ जी, कमिट प्रॉपर हो गया है एकदम, आ, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब हम चलते हैं यहाँ पे मॉडल लिंक के ऊपर, क्योंकि अब बाकी का काम कर लेते हैं और मैं आपको असाइनमेंट की तरफ लेके चलता हूँ कि कहाँ पे कैसे हम असाइनमेंट्स वगैरह को भी आपके लिए यहाँ पे यूज़ करेंगे। आ, कोई ना कोई लॉगिन रहता ही है, चलिए अच्छी बात है। अब देखिए हमने अभी तक जो देखा, काफ़ी कुछ देखा है वैसे तो हमने, पर यूज़र्स को तो हमने बहुत ही तबीयत से अच्छे से डेटा मॉडल करा। इनफैक्ट क्या है, ये हमारा क्रड हो चुका है, हमने काफ़ी इनडेप्थ क्रड किया है वैसे यूज़र के ऊपर कि कैसे हम और मॉडल से डेटा ला सकते हैं, और मॉडल से डेटा डेटा उसके अंदर भेज सकते हैं, ला सकते हैं। तो ऑलमोस्ट सारा जितना पॉसिबल था, एडिट, अपडेट, रीड, डिलीट, वो सब हमने देख लिया है और बहुत ही अच्छे से देख लिया है। अब क्या है, अब बाकी मॉडल्स की फंक्शनैलिटी पे हमें ध्यान देना है, तो फंक्शनैलिटी पे हम काम करेंगे। अब अगर आप एक मिनट के लिए देखें तो हमारे पास देखिए मॉडल्स कितने हैं, बाकी सब क्लोज कर देते हैं क्योंकि बाकी की ज़रूरत ही नहीं है। ओके, तो हमारे पास मॉडल आ चुका है वीडियो, यूज़र और सब्सक्रिप्शन का। ठीक है जी, अब बाकी क्या बचे हैं, ये रहे यूज़र, ये रहा वीडियो और हमारे पास ये सब्सक्रिप्शन का भी आ चुका है। तो अब हमारे पास जो बचा हुआ है playlist, लाइक्स, कमेंट्स और tweets, ये वाले हमारे पास बाकी हैं। तो इनके भी अब हम मॉडल इसी वीडियो में बना लेते हैं। थोड़ा सा एक बार नज़र मार लेते हैं क्या कर रहे हैं। देखिए playlist जो है अपने आप में एक स्टैंड अलोन एंटिटी है, उसमें कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। और playlist इसी तरह से होती है, कोई भी playlist बना सकता है, हर playlist का एक यूनिक आईडी होता है और playlist का नाम है, डिस्क्रिप्शन है, created at, updated at, obvious सी बात है ही। playlist के अंदर होगा कि ये playlist किसने बनाई है और ये playlist के अंदर वीडियोस कौन से हैं, दो ही चीज़ें होती है। तो हमने भी जब इसको बनाया मॉडल को तो हमने ये दो चीज़ों का ध्यान रखा कि ओनर तो एक ही होगा, तो ऑब्वियस सी बात है एक ही ओनर है तो एक ही आईडी उसमें पुश कर देंगे हम। और वीडियोस जो है वो एरे होगा क्योंकि मल्टीपल वीडियोस पुश होने वाले हैं, तो वीडियोस की आईडी ही पुश करेंगे और हमें अपनी पाइपलाइंस लगानी आती है। वैसे तो आप पॉपुलेट यूज़ भी कर सकते हो, बट हमें एग्रीगेशन पाइपलाइंस लगानी आती है, तो वीडियोस के अंदर से हम लेफ्ट ज्वाइन कर लेंगे और आईडीज़ के बेसिस पे ये जितने भी डॉक्यूमेंट्स निकलेंगे हमारे वीडियोस वाले वो निकाल लेंगे। फर्दर और जाना होगा तो उन वीडियोस के ओनर कौन से हैं वो भी एक और इनर पाइपलाइन लगा के हम पता कर लेंगे। तो हाँ ऑब्वियसली बात है थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, टाइम लगेगा, बट अब करना आता है। हमने पास्ट में भी किया है कि पाइपलाइन लगाने के बाद फर्दर एक और पाइपलाइन हमने लगाई है।
तो ये तो हो गया playlist. कमेंट्स है, कमेंट्स को भी हमने एक स्टैंड अलोन एंटिटी रखा है कि कमेंट्स है तो कमेंट्स के अंदर भी ऑब्वियसली बात है यूनिक आईडी है, कंटेंट है, कंटेंट मतलब क्या आपने लिखा है उसके अंदर पे, और क्रिएटेड एट अपडेटेड एट है, और उसके बाद कौन से वीडियो पे कमेंट है, कौन सा ओनर है। तो ऑब्वियसली बात है एक ही वीडियो पे आपका कमेंट होगा और उसका कमेंट का भी एक ओनर होगा, मतलब आपने कमेंट किया है तो यूज़र उसके अंदर जाएगा और ये ऑब्जेक्ट किस वीडियो पे आपने कमेंट करा है। उसके बाद लाइक्स भी इसी तरह से हैं। अब लाइक्स का, हर एक लाइक का अपने आप का एक यूनिक आईडी है। वैसे आप चाहो तो वीडियोस के अंदर भी पुश कर सकते थे लाइक्स को कि ठीक है कौन कौन से उसमें ऑब्जेक्ट आईडी पुश करने पड़ते, और भी कई तरीके हो सकते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे हमने देखा लाइक्स का एक आईडी है, ठीक है, और उसके बाद कमेंट पे अगर लाइक है तो हम कमेंट का आईडी उसके अंदर ऐड कर देंगे। क्रिएटेड एट अपडेटेड एट तो है ही, अगर वीडियो का लाइक है तो वीडियो का आईडी हम उसमें अपडेट कर देंगे। और लाइक्ड बाय किसने लाइक किया है आपके लाइक को, आ, तो उसका यूज़र, क्योंकि लाइक किसी ने तो किया होगा तो उसमें हम अपना यूज़र ऐड कर देंगे। और अगर tweet पे अगर लाइक है तो ऑब्वियसली बात है उसके अंदर tweet हम ऐड कर देंगे। तो लाइक को हमने काफ़ी इंडिपेंडेंट रखा है। तो अब चलते हैं एक एक करके और फटाफट से ये tweet भी हमने एक रखा है, बड़ा छोटा सा मॉडल है, जिस तरह से कम्युनिटी पोस्ट होता है यूट्यूब पे उसी तरह से कुछ रखा है इसको भी। कुछ नहीं, हर tweet का एक आईडी है, उसका एक ओनर है, यूज़र ही होगा, और उसका कंटेंट है और क्रिएटेड अपडेटेड है, <laughs> बस और कुछ भी नहीं रखा है इसको। तो देखिए बड़ा ही बेसिक मॉडल है, लेकिन अभी हम काम कर सकते हैं उसके ऊपर। तो एक एक करके हम सारे के सारे मॉडल्स और ये सब बनाते हैं और चलते हैं इसके ऊपर। ओके, तो अब इसको स्टार्ट करते हैं हम बेसिकली। तो हमारे पास जो मॉडल्स है वो नए वाले मॉडल्स अब हम पुश करना शुरू कर देते हैं। इसको तो हम किल कर देते हैं कि प्रोसेस अभी रन की ज़रूरत नहीं है। ओके, और ये हमने क्लीन किया। अब हम चलते हैं हमारे मॉडल्स के पास। ओके, एक बार, ठीक है, चाय और बैकएंड एस आर सी के अंदर हमारे मॉडल्स हैं, ये लीजिए, इसको क्लीन कर देते हैं। अब मॉडल्स के अंदर मैं हूँ तो एल एस करके मैं सारे के सारे मॉडल्स यहाँ पे देख सकता हूँ। ओके, ठीक है, तो अब मॉडल्स मेरे पास हैं, तो अब और कौन से मॉडल्स करने हैं? देखिए सब्सक्रिप्शन मेरे पास है, यूज़र मेरे पास है और वीडियो मॉडल भी मेरे पास है। ओके, नेक्स्ट क्या है, अब मुझे कमेंट करना है, तो मैं क्या करता हूँ, एक टच यूटिलिटी यूज़ कर लेता हूँ जिससे ईजिली मैं सारी फाइल्स क्रिएट कर लूँगा, वरना वही राइट क्लिक करके क्रिएट न्यू आपके ऊपर है, आप जैसा चाहे कर सकते हैं। तो एक हमारा चाहिए हमें कमेंट का, तो ठीक है, comment dot model dot J S, ये तो हो गई हमारी पहली फाइल। उसके बाद एक हो गई हमारी like dot model dot J S, ठीक है, ये हो गई हमारी लाइक वाली फाइल। उसके बाद playlist भी चाहिए, playlist dot model dot J S, ठीक है। तो ये हो गए हमारे कमेंट, लाइक और playlist. तो कमेंट, लाइक और playlist. अब क्या बचा, ट्वीट्स बचे हैं, तो ट्वीट्स भी ले लेते हैं। ट्वीट्स लें, tweet लें, चलिए tweet ही ले लेते हैं, tweet dot model dot J S. Okay, आई थिंक इतने ही मॉडल है हमारे पास में जिसकी हमें फंक्शनैलिटी पे काम करना है। मेजरली uh, मैं कर दूंगा, बट फिर भी थोड़ा सा असाइनमेंट तो आपके लिए भी रखेंगे। एंटर करते हैं और ये हमारे सारे मॉडल्स यहाँ पे आ गए हैं। अब एक एक करके हम सारे मॉडल्स पे काम करना शुरू कर देते हैं। ज़्यादा कुछ इतना डिफिकल्ट है नहीं, बेसिक बेसिक ही रहेगा, इतना कुछ डिफिकल्ट वाली बात नहीं है। अच्छा, कमेंट्स क्या है? देखिए अगर आपको याद हो तो वीडियोस के अंदर अभी हमने एक चीज़ पे डिस्कस नहीं करी, ये जो एग्रीगेट पेजिनेट है, मतलब क्या है, सारे वीडियोस तो दे नहीं सकते ना यूज़र को, उसको पेजिनेशन देना पड़ेगा ताकि और या तो लोड करवा ले वीडियोस या फिर नेक्स्ट पेज पे हो। तो इसी तरह से कमेंट्स भी बहुत सारे हो सकते हैं, तो वहाँ पे भी हम ये सेम चीज़ का यूटिलाइजेशन करेंगे। तो हम क्या करते हैं, इसको कॉपी ही कर लेते हैं यहाँ से। अब चलते हैं पहले अपने कमेंट के ऊपर। तो कमेंट पे आइए, as it is copy paste कर दीजिए। आप बनाते हैं अपना स्कीमा और सारी वैल्यूज़ वो की वही रखेंगे। तो ये हो गया हमारा कमेंट स्कीमा। अब कमेंट स्कीमा कैसे बनेगा? ऑब्वियसली बात है आपने कितने स्कीमा बना चुके हैं अब, तो होपफुली अब आप ये क्वेश्चन तो नहीं करेंगे इस तरह का बेसिक। तो ये हो गया हमारा कमेंट स्कीमा। अब अगर आप वीडियो स्कीमा में जाएंगे तो एग्जैक्टली सेम जो काम हमने वहाँ पे किया था वही सेम हम यहाँ पे करेंगे कि ये वीडियो स्कीमा डॉट प्लगइन जो है जैसे इंजेक्ट किया था सेम उसी तरह से हम ये कमेंट के अंदर भी इंजेक्ट करेंगे। एग्जैक्टली सेम, कोई इसमें डिफिकल्ट और या कोई चेंज है नहीं। तो ये कमेंट स्कीमा लीजिए और इस प्लगइन को इंजेक्ट कर दीजिए। प्लगइन यूज़ कैसे आता है ये हम बाद में करेंगे, ज़्यादा कुछ खास है भी नहीं इसमें। आ, सिर्फ ये आपको एबिलिटी देता है कंट्रोल करने की, पेजिनेट की, कहाँ से कहाँ तक वीडियो देने या फिर नेक्स्ट कॉल में कहाँ से स्टार्ट करके कहाँ तक मुझे वीडियो देने, बस इतना ही काम है इसका। ओके, तो अब हम यहाँ पे आ जाते हैं, एक्सपोर्ट कॉन्स्ट और इसको बोल देते हैं कमेंट क्योंकि काम में लेना है। और ये हमारा होगा मंगूस और डॉट मॉडल। ठीक है, इसके बाद की कहानी तो आप सभी को पता ही है, इसके बाद कुछ है ही नहीं एक्चुअली में। ये लीजिए, हमने इसको बोल दिया कमेंट, जो कि डेटाबेस में जाके लोअर केस में और प्लूरल में हो जाएगा, ये तो आप पता ही है आपको। और कहाँ से लेना है, ये लीजिए कमेंट स्कीमा। ठीक है, इतना काम हो गया। अब कमेंट के अंदर हमने क्या-क्या ले रखा है, आप सीधा यहाँ पे आइए <clears throat> और यहाँ से इजीली आप देख लीजिए, आईडी अपने आप बनी जाएगी, कंटेंट है, टाइम स्टैम्प्स है, वीडियो का रेफरेंस है और ओनर है। ठीक है, ले लेते हैं। ओके, ये लीजिए कंटेंट आ गया। कंटेंट, उप्स, कंटेंट का टाइप है स्ट्रिंग टाइप और ये लीजिए स्ट्रिंग। थोड़ा सा कीबोर्ड हमारा मिसमैच हो गया है। ओके, और रिक्वायर्ड और ये भी ट्रू, कमेंट है तो <laughs> रिक्वायर्ड तो हो गई। उसके बाद हमें नेक्स्ट चाहिए आईडी अपने आप आ जाएगा, वीडियो चाहिए, ये लीजिए वीडियो। अब वीडियो के अंदर अगर आप देखेंगे वीडियो का जो स्कीमा है तो हमने ऑब्जेक्ट आईडीज़ एक ही वीडियो पे कमेंट है तो ठीक है।
यही बेसिक ले लेते हैं, टाइप कॉपी और ये लीजिए पेस्ट। अब क्योंकि ये ऑर्डिनरी टाइप नहीं है तो हमारे पास स्कीमा से आएगा ये, तो स्कीमा जी प्लीज़ टाइप्स देना ऑब्जेक्ट आईडी वाला, ऑब्जेक्ट आईडी। अब ये दे दिया है तो ऑब्वियस सी बात है, अगर ऑब्जेक्ट आईडी टाइप रखा है तो रेफरेंस देना पड़ेगा। तो ये लीजिए रेफरेंस। अब रेफरेंस जो हमें देना है वो देना है वीडियो। ये हमें पता ही है बेसिकली ये जो मॉन्गूस का जो मॉडल हम बनाते हैं इसी का रेफरेंस देना है। वहाँ पे हमने वीडियोस को नाम दिया है, आ, ये लीजिए यहाँ पे वीडियो, तो उसी का मैंने रेफरेंस दे दिया। तो बस इतना सा ही काम है। नेक्स्ट हमें क्या देना है, ओनर देना है। ठीक है जी, ओनर भी दे देते हैं। ये लीजिए, इसको कॉपी पेस्ट कर देते हैं। ये लीजिए, ये लीजिए, हो गया आपका ओनर। इसका भी schema dot types object ID है, लेकिन रेफरेंस जो है इसका यूज़र से आएगा। ठीक है जी, अब इतना काम हो गया है तो यहाँ पे तो आपको पता ही है क्या लिखना है, टाइम स्टैम्प्स, और इसको बोलना है ट्रू, बस। हाँ ये लीजिए, कर रहे हैं कर रहे हैं जी, दो मिनट सब्र रखिए आप भी, है कि नहीं। ओके, तो चलिए ये हो गया हमारा कमेंट्स वाला स्कीमा। अब देखिए, अब ये स्कीमा बनाना, ये सब करना, हम इस फेज़ पे पहुंच चुके हैं कि आपने बस एक ही मिनट के अंदर कमेंट का स्कीमा बना दिया है, इतना कुछ आपको दिक्कत आई नहीं है। अच्छा, अब यहाँ पे चलते हैं, लाइक के बारे में भी बात कर लेते हैं एक एक करके कि किस तरह से लाइक्स होंगे। देखिए आईडी अपने आप आ जाता है। एक एक करके वीडियो के बारे में बात करते हैं कि कौन सा वीडियो स्कीमा क्या डालना है, कमेंट को लाइक करा है तो कमेंट का स्कीमा ऐड करना है, तो एक एक करके कर देते हैं, वो भी इतना कुछ डिफिकल्ट है नहीं। कमेंट्स लाइक के अंदर हमें पेजिनेशन वगैरह की ज़रूरत है नहीं, तो कॉपी करते हैं, लाइक मॉडल के अंदर जाते हैं। ये हो गया हमारे पास मोंगू स्कीमा, और फिर आते हैं हम कॉन्स्ट लाइक स्कीमा। अगर टाइपो कुछ कर दिया हो तो प्लीज़ बता दीजिएगा, क्योंकि वो चलते रहते हैं अपने। ओके, अब सबसे पहले क्या करना है हमें कि सबसे पहले चाहिए वीडियो। अब वीडियो का टाइप, ऑब्वियस सी बात है, कभी ऐसा हो तो कॉपी पेस्ट करने से बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए, क्योंकि जहाँ टाइम सेव हो रहा है, अब चीज़ें आ गई है समझ में, तो फिर टाइम बचाओ ना, क्यों नहीं बचाना है। तो ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट आईडी और ये वीडियो का रेफरेंस हो गया है। ठीक है, तो लाइक के स्कीमा में वीडियो तो हमारा एंटर हो गया है, वीडियो वीडियो ये रहा वीडियो, तो ये हमारा एंटर हो गया है। नेक्स्ट, हो सकता है आपने कमेंट लाइक कराओ, वो भी हम रखना चाहते हैं, इसमें वैल्यूज़ रखेंगे वन और ये सब, ज़्यादा कुछ इतना नहीं रखेंगे, बट कौन सा वो रेफरेंस उसका आईडी तो ऐड करना ही पड़ेगा। एक्चुअली मैं कॉपी पेस्ट कर लें, ज़्यादा ईजी रहेगा। ये लीजिए, ये लीजिए, अगर आपने कमेंट किया है तो हम उसका कमेंट का रेफरेंस डाल देंगे यहाँ पे। ये लीजिए। ओके, अगर tweet करा है तो tweet लाइक करा है आपने तो, तो tweet का रेफरेंस डालना पड़ेगा। ठीक है जी, तो यहाँ पे हम ले लेते हैं tweet, वही कम्युनिटीज़ ही हैं, आप जैसा चाहें। tweet का भी हमारे पास अभी मॉडल हम बना देंगे उसका भी, पर आएगा तो इसी तरह से tweet. ठीक है, अब किसने लाइक करा है वो भी तो ज़रूरी है, लाइक्ड बाय, क्योंकि मेन काम तो वही है ना, किस यूज़र ने लाइक करा है उसका भी रेफरेंस रखना है। ठीक है, तो उसका भी रेफरेंस हम ले लेते हैं और कॉपी पेस्ट ही कर देते हैं। इसको नाम हम दे देते हैं, अरे लाइक्ड बाय, ठीक है। और इसके अंदर यूज़र का रेफरेंस दे दीजिए। यहाँ पे जब आपका काम हो चुका है तब आप टाइम स्टैम्प्स दे दीजिए, टाइम स्टैम्प्स, और ये हो गया ट्रू। ओके, इतना काम हो चुका है। अब इसको एक्सपोर्ट कर दो। आई थिंक एक्सपोर्ट में तो दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Export const like capital like, और लाइक जो होगा मॉन्गूज डॉट मॉडल, और इसके अंदर हमारे पास हो जाएगा ये लाइक, और उसके बाद ये जो स्कीमा लेगा वो लेगा लाइक स्कीमा। ये लीजिए, चलिए जी, कमेंट भी हो गया है और लाइक भी हो गया है। देखा, इतना डिफ़िकल्ट था ही नहीं, फालतू में इतना डिफ़िकल्ट बना दिया गया है चीज़ों को। ये काम तो आप खुद भी कर ही सकते थे। नेक्स्ट चलते हैं playlist पे। आईडीज़ अपने आप हो जाएगा, नेम, डिस्क्रिप्शन, वीडियोज़, ओनर, बस इतना ही काम करना है। ये तो आप ही कर लेते हैं। चलिए हम कर देते हैं, और कॉपी पेस्ट तो करेंगे ही, कॉपी और playlist में जाके पेस्ट, और चलिए बाकी लिख लेते हैं। ये है हमारी playlist स्कीमा, ये लीजिए, ये आएगा न्यू स्कीमा से। ओके, और यहाँ पे हम पहले ही टाइम स्टैम्प्स ऐड कर दें। ओके, अब टाइम स्टैम्प्स ऐड हो गए हैं तो सबसे पहले इसको एक्सपोर्ट भी कर देते हैं क्योंकि वो सबसे इजी काम है। एक्सपोर्ट कॉन्स्ट playlist, और playlist एक्सपोर्ट होगी मॉन्गूस से। मॉन्गूस एक मॉडल देना प्लीज़, और क्या नाम रखेंगे इसका हम, playlist, playlist, और कहाँ से आएगा ये, ये आएगा हमारे पास में playlist स्कीमा से। ओके, अब चलते हैं इसका स्कीमा डिज़ाइन करने के लिए। अब स्कीमा डिज़ाइन करने में इतना कुछ खास मुझे लगता नहीं कि प्रॉब्लम आनी चाहिए। नेम, डिस्क्रिप्शन, ये तो इजी काम है, चलिए ये तो करते हैं, शुरू तो करते हैं। ये हो गया आपका नेम। अब नेम को हमने देंगे एक टाइप, और ये दे दिया जी स्ट्रिंग, रिक्वायर्ड तो है ही नेम, रिक्वायर्ड ट्रू, ठीक है जी। नेम का अपना काम हो गया है। अब क्या चाहिए, चलिए नेम के बाद डिस्क्रिप्शन भी रिक्वायर्ड ही रख लेते हैं, डिस्क्रिप्शन भी आपके ऊपर है आप किस तरह से डिज़ाइन कर रहे हैं। ये लीजिए डिस्क्रिप्शन भी आ गया। अब चाहिए playlist के अंदर जाएंगे वीडियोस, ठीक है जी। अब वीडियोस ऐड करने के लिए मॉन्गूस के स्कीमा ऑलरेडी हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, इतना ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होना नहीं चाहिए, तो इसका नाम वीडियोस रख दो। और हम क्या करते हैं कि एरेज होंगे ऑब्जेक्ट के, तो ये लीजिए इसको एरेज में हमने ऐड कर दिया, तो ये लीजिए इसको बाहर ले आते हैं।
ओके, ये लीजिए। तो हर एरे के अंदर ऑब्जेक्ट होंगे मल्टीपल, और ऑब्जेक्ट किस तरह के होंगे, ऑब्जेक्ट आईडीज़ होंगे, तो ऑब्जेक्ट आईडीज़ लेने पड़ेंगे। तो स्कीमा डॉट टाइप्स, एक ऑब्जेक्ट आईडी देना प्लीज़। ये लीजिए ऑब्जेक्ट आईडी। अब ऑब्जेक्ट आईडी लिख दिया तो रेफरेंस लिखना पड़ेगा। ये लीजिए रेफ, यहाँ पे रेफरेंस है वीडियो का, रिक्वायर्ड वगैरह की ज़रूरत होती नहीं है इनमें। ये लीजिए, ये लीजिए। तो ठीक है, आप जितने चाहे वीडियोस ऐड कर दीजिए, उनके रेफरेंसेस यहाँ पे आ गए। थोड़ा सा इंडेंटेशन फिक्स कर लें, ये लीजिए, ज़्यादा फिक्स हो गया। बट वीडियोस के लिए मैं एक्चुअली मैं चार इंडेंटेशन रखता हूँ क्योंकि ईजी रहता है देखने के लिए। पर्सनली काम करता हूँ तब दो इंडेंटेशन रखता हूँ। ओके, नेक्स्ट क्या है? हाँ, playlist बनाई किसने, ओनर भी तो चाहिएगा। तो ठीक है, playlist का ओनर भी डालना पड़ेगा, डाल देते हैं जी, ओनर या क्रिएटर, आपका जो मन करे। और इसके अंदर भी अपना ये तो कॉपी पेस्ट कर ही सकते हैं। ये लीजिए कॉपी और ये लीजिए पेस्ट। तो स्कीमा ऑब्जेक्ट आईडी और रेफरेंस जो रहेगा यूज़र का रहेगा। ओके, अब आप देख रहे होंगे कितनी आसानी से काम हो गए यहाँ तो। हाँ जी, आसानी से ही होते हैं काम, इतने डिफिकल्ट है ही नहीं। ठीक है, ये हो गया हमारा playlist का स्कीमा। ठीक है, तो आई थिंक playlist का स्कीमा भी एकदम ठीक है। playlist में इतना कुछ बड़ा होगा नहीं कि हम वहाँ पे पेजिनेशन वगैरह इन सब का काम करें, इतनी playlist कौन ही बनाता है, अगर बनाता है तो बाद में कर देंगे ऐड। उसके बाद हमारा सब्सक्रिप्शन का स्कीमा हम पहले ही बना चुके हैं, काफ़ी डिस्कस भी किया हमने। और tweet, हाँ जी tweet बाकी रह गए हमारे। हम्म, तो tweet में हम क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं, आईडी ऑटोमेटिक आता है, ओनर तो ऐड करना पड़ेगा, कंटेंट ऐड करना है, ये दो तो टाइम स्टैम्प से आ ही जाएंगे। ठीक है, तो इतना कुछ बड़ा है नहीं tweet में भी। कॉपी पेस्ट करें थोड़ा सा, वो तो बिल्कुल करेंगे। कॉपी पेस्ट तो हर डेवलपर का हक है, स्वयं संवैधानिक हक जिसको बोलते हैं। ठीक है, तो ये हो गया tweet स्कीमा। ओके जी, अब tweet स्कीमा कैसे आएगा, न्यू स्कीमा से आएगा। ठीक है जी, ये लीजिए आ गया। ये फर्स्ट पैरामीटर, सेकंड पैरामीटर में टाइम स्टैम्प्स ऐड कर देते हैं, टाइम स्टैम्प्स, और इसको बोल देते हैं ट्रू। तो ठीक है, क्रिएटेड बाय, अपडेटेड बाय आ गए जितने भी आने थे। अब इसके बाद इसको एक्सपोर्ट कर दो, तो एक्सपोर्ट का वही सेम सिंटैक्स है। इतनी बार आप ये सब लिख चुके हो अब कि अब तो आपको भी बोर लगने लगा होगा। और ये लो जी मांगूज, और ये रहे हमारे मॉडल। अब मॉडल से क्या लेना है हमें, एक लेना है tweet, ये लीजिए tweet, और कहाँ से आएगा ये, tweet स्कीमा से, ये लीजिए। ओके, तो मेजोरिटी काम हो गया यहाँ पे भी। अब स्कीमा डिज़ाइन करना है, डिज़ाइन क्या करना है, बस दो चार फील्ड डाल दें। पहला फील्ड तो मुझे पता ही है, कंटेंट है, ये लीजिए कंटेंट। उसके अंदर मुझे ऐड करना है टाइप, कंटेंट नहीं, थोड़ा सा टाइप हो जाता अभी तो। ये लीजिए स्ट्रिंग, और रिक्वायर्ड तो रहेगा ही रहेगा, वरना क्या ही जाएगा इसके अंदर। ये लीजिए। अच्छा, और क्या है हमारे पास में, ठीक है कंटेंट आ गया, और ओनर ऐड करना है, बस दो ही तो फील्ड है इसमें। ये लीजिए, अब सबसे पहले टाइप, ऑब्वियस सी बात है रेफरेंस टाइप है तो स्कीमा से आएगा। स्कीमा टाइप्स देना एक ऑब्जेक्ट आईडी प्लीज़। अच्छा ऑब्जेक्ट आईडी दे दिया तो अब रेफ भी आप लोगे ही लोगे, तो रेफरेंस आप ले लो, ये लो यूज़र का, कॉमा एक लगाना हम भूल गए, ये लीजिए, ये भी फिक्स हो गया। और बाकी फील्ड्स अपने आप आ ही जाएंगे, ठीक है। यूज़र मॉडल पे तो बहुत ही काम कर लिया, उसमें अब दिक्कत है नहीं कुछ, इससे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मॉडल हो भी नहीं सकता है। खैर यूज़र मॉडल ही हमेशा सबसे कॉम्प्लेक्स होता है। और जो वीडियो मॉडल है वो भी हमारा सीधा साधा ही है, उसमें कुछ है नहीं। फील्ड्स थोड़े से ज़्यादा हैं कि वीडियो फाइल देनी पड़ती है, thumbnail, title, description, duration. Duration तो बाद में खुद ही निकाल लेंगे। खैर व्यूज़ भी हमें इंजेक्ट करने पड़ेंगे जैसे जैसे हर वीडियो मॉडल पे आएगा, खैर वो भी हम कर लेंगे। और पब्लिश्ड है नहीं है वो टॉगल फील्ड हम लगा देंगे, ओनर कौन है वो तो एक ही बार फिक्स रहेगा, तो ठीक है। तो ये हो गया हमारा काम। अब हमने क्या सारे के सारे मॉडल्स पुश कर दिए हैं इसके अंदर। तो अब हम सबसे पहले तो एक बढ़िया सा हमें प्लीज़ लिख के दे दो एक commit, add comment playlist tweet models. अरे वाह, बहुत ही अच्छा से। कभी कभार एआई ना बड़े अच्छे से काम करता है और एकदम मज़ा आ जाता है कि चलिए बहुत बढ़िया काम करा। अब हम करते हैं इसको पुश। ओके, अब ये हो गया हमारे पास में सारे मॉडल्स पुश। अब नेक्स्ट हम जो काम करेंगे वो करेंगे कंट्रोलर्स का। तो अब नेक्स्ट वीडियो में क्या है, मैं आपको दूंगा एक असाइनमेंट। असाइनमेंट कुछ नहीं होगा, जैसे कि यूज़र कंट्रोलर के अंदर मैंने बहुत सारे मेथड्स ये लिख रखे हैं, इन मेथड्स के अंदर सबके अंदर हमने बहुत सारा काम किया है। लेकिन आपको शायद ये प्रॉब्लम हो रही होगी थोड़ी सी कि यार मैं वीडियो मॉडल के अंदर क्या-क्या फंक्शनैलिटी ऐड करूं, या फिर आ, किसी और लाइक मॉडल के अंदर या फिर tweet मॉडल के अंदर कौन-कौन सी फंक्शनैलिटी ऐड करूं। तो उसके हिसाब से मैं सारे कंट्रोलर्स आपको बना के दे देता हूं। और कंट्रोलर्स बनाने के बाद हम एक एक करके फंक्शनैलिटी आने वाले वीडियोस में ऐड करते जाएंगे, लिखते जाएंगे, बट जिसको उसी पॉइंट पे लेना हो ये कोड सैम्पल पूरा कोड फाइल्स, तो वो वहाँ पे ले सके। बेसिकली आपको फिलर मेथड्स बना के मैं दे दूंगा ताकि आपको कंट्रोलर्स यहाँ पे रहे और आपका काम होता रहे। तो नेक्स्ट वीडियो के अंदर जाएंगे तब मैं आपका ये असाइनमेंट प्रिपेयर करके रखूँगा, क्योंकि आप भी उसको देख के क्या ही करोगे, खाली फंक्शन से तो बना रहा हूँ मैं एम्प्टी एकदम। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं और आपको ये सारे एम्प्टी फंक्शंस में देता हूँ ताकि आपको एक आइडिया रहे कि अच्छा ये फंक्शनैलिटी मुझे बनानी है, ये उसका गाइडलाइन लिख रखा है और बस अब मुझे कोड करना है सारा का सारा। तो इस तरह से हम करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगेगा। तो थैंक यू सो मच. बस इस वीडियो में इतना ही करेंगे, हाफ आवर का वीडियो हो गया तब भी हमारा मॉडल्स हमने सारे पुश कर लिए, अब फंक्शनैलिटी पे काम करेंगे बैक टू बैक। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो के अंदर।